दोस्तों, हाल ही में Netflix पर एक मूवी आई है जिसका नाम है Phir Aayi Hasseen Dillruba. ये 2021 में आई मूवी का सीक्वल है। मूवी पूरी फुल ऑन क्राइम, सस्पेंस और थ्रिलर से भरी है। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन कर लें, ताकि ऐसे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुँच सके। तो मूवी की शुरुआत होती है रानी से, जो बारिश में दौड़ते हुए पुलिस स्टेशन जाती है और कहती है कि उसका पति उसे मार डालेगा, वो लोग उसे बचा लें। अब इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और दो महीने पहले का समय दिखाया जाता है, जहां पर न्यूज़ चल रही होती है कि आगरा में यमुना नदी में विशालकाय मगरमच्छ घूम रहे हैं। इसके बाद हमें एक आदमी को दिखाया जाता है जिसका नाम होता है अभिमन्यु। वो एक कंपाउंडर होता है और अपने पेशेंट का ब्लड सैंपल लेने आया होता है। अब इसी घर में रानी रहती होती है और अभिमन्यु रानी को पसंद करता होता है। अब रानी की बात करें तो रिशु के डेथ के बाद वो आगरा आ गई और अपना छोटा सा पार्लर चलाने लगी। अभिमन्यु रानी को पसंद करता है, ये बात रानी को पता होती है, पर वो उसे भाव नहीं देती। पर फिर भी अभिमन्यु रानी को फ्राइडे मूवी देखने के लिए अप्रोच करता है तो रानी भी उसे हाँ कर देती है। रानी के मुंह से हाँ इसीलिए निकल जाता है क्योंकि सामने से रिशु आ रहा होता है, जिसके पास से गुजरने की उसे बेताबी होती है। अब रिशु की बात करें तो वो भी आगरा में होता है और अपना नाम रिशु से रवि बदल कर रह रहा होता है, क्योंकि पुलिस और दुनिया की नज़र में वो मरा जो होता है। इस शहर में रिशु और रानी हमेशा के लिए एक होने के लिए अपनी अलग अलग पहचान छुपाकर अलग अलग ज़िंदगी काट रहे हैं। इनकी कोशिश है कि वो किसी तरह थाईलैंड भाग जाएं। इसीलिए रिशु ट्रैवल एजेंट गुड्डू के पास जाकर जुगाड़ बनाता है, जो उन दोनों को दो महीने बाद थाईलैंड भेजने का वादा करता है। अब जैसे रानी की ज़िंदगी में अभिमन्यु है, वैसे ही रिशु के पीछे उसकी मकान मालकिन पूनम पड़ी होती है, जो उसे हमेशा सीड्यूस करती होती है, पर रिशु उसे दूर भागता है। आगरा में रिशु और रानी की अच्छी कट रही होती है, दोनों छुप छुप कर मिलते होते हैं और बातें करते हैं। पर अभिमन्यु का दिल टूट जाता है क्योंकि रानी ने मूवी के लिए हाँ कहा था पर वो गई नहीं। खैर, अब एक दिन रानी का पर्स चोरी हो जाता है। चोर का पीछा करते हुए रानी को पुलिस इंस्पेक्टर देख लेता है, जो कि किशोर होता है, जिसने फर्स्ट पार्ट में इनका केस इन्वेस्टिगेट किया था। किशोर रानी से बात करते हुए कहता है कि उसने दिनेश पंडित की किताब कसौली का कहर पढ़ा, जिसमें climax same to same case की तरह था। मतलब कि किशोर को यकीन है कि रिशु जिंदा है और उन दोनों ने मिलकर नील को मारा है। किशोर से बचने के लिए रिशु और रानी मिलना बंद कर देते हैं और अपनी लाइफ नॉर्मल जीने की एक्टिंग करते हैं। पर किशोर रानी को आगरा के पुलिस स्टेशन पूछताछ के लिए बुला लेता है। किशोर रानी से उसके कॉल रिकॉर्ड्स के बारे में पूछता है, पर रानी गोलमोल घुमा देती है। यहाँ रानी एक बात कहती है कि पंडित जी को तीस साल पहले ऐसे ही एक पुलिस स्टेशन से जलील कर भेज दिया गया था। तब उन्होंने अपना बदला कलम से ना लेके कलम से लिया। मतलब कि उनकी हर नॉवल में हार पुलिस की होती है। यहाँ ये समझ में आता है कि शायद इस पार्ट में भी हार पुलिस की होने वाली है। खैर, अब एंट्री होती है एक नए कैरेक्टर की, जिसका नाम होता है मृत्युंजय पासवान, जो कि मरे हुए नील पासवान का चाचा होता है और रिशु का भी दूर का चाचा होता है, जिसे वो मोन्टू चाचा के नाम से जानता होता है।
और अब से ये केस मोन्टू चाचा ही लीड करने वाले हैं। अब मोन्टू के बारे में जान रानी सकपका जाती है। रानी से पूछताछ में मोन्टू चाचा बहुत सारे सवाल खड़े करते हैं, जैसे कि हर हफ्ते ट्रैवल एजेंट को कॉल क्यों जाता है, आगरा में वो अकेले क्यों रहती है, अभी तक उसने दूसरी शादी क्यों नहीं की। इसके अलावा वो एक बात और दावे से कहता है कि हो ना हो रिशु भी आगरा में है। और फिर जाते हुए कहता है कि वो रिशु को बचपन से जानता है, वो ज़मीन से दो गज ऊपर दिखता है पर असल में वो ज़मीन के चार गज अंदर है। रानी के जाने के बाद मोन्टू पुलिस वालों को रानी पर नज़र रखने के लिए कहता है और कहता है कि रिशु भी रानी के आसपास दो किलोमीटर के दायरे में होगा। इसके बाद मोन्टू उस एजेंट को पकड़ता है जिसके थ्रू रिशु और रानी थाईलैंड जाने वाले थे। मोन्टू को वहाँ रिशु देख लेता है, जिसके बाद वो रात में रानी से छुपते हुए मिलने आता है और कहता है कि अगर मोन्टू चाचा को पता चल गया है तो हम चाहे पाताल में ही क्यों ना हो, वो हमें ढूंढ निकालेंगे, इसीलिए शायद मुझे सरेंडर कर देना चाहिए। पर रानी इसके लिए साफ मना कर देती है। तभी रानी के घर अभिमन्यु आता है, जिसे देख रानी को आइडिया आता है कि क्यों ना वो अभिमन्यु से शादी कर ले, जिससे मोन्टू चाचा का शक दूर हो जाएगा। पहले तो इसके लिए रिशु नहीं मानता, पर इसके अलावा उनके पास और कोई चारा भी नहीं होता। और ऐसा इसलिए क्योंकि रिशु जिस घर में रहता होता है वहाँ पर पुलिस पूछताछ के लिए पहुँच गई थी और उसकी मालकिन पूनम से पूछताछ करती है, पर पूनम पुलिस को कुछ नहीं बताती क्योंकि वो जो चाहती थी कि रिशु उसके साथ रिलेशन में रहे, उसके लिए रिशु मान जाता है। खैर अब रानी अपने प्लान के मुताबिक अभिमन्यु के सामने सीधा शादी का प्रपोजल रखती है। अभिमन्यु को काफ़ी अजीब लगता है पर फिर भी वो शादी के लिए मान जाता है क्योंकि वो रानी से प्यार जो करता होता है। अब शादी वाले दिन मोन्टू और किशोर पुलिस फोर्स के साथ होते हैं क्योंकि उन्हें यकीन होता है कि रिशु शादी में ज़रूर आएगा। अब रिशु भेस बनाकर शादी में तो आता है पर पुलिस वालों के हाथ नहीं लग पाता। अब शादी के बाद अभिमन्यु रानी के करीब जाने की कोशिश करता है पर रानी कहती है कि वो मर सकती है पर दोबारा प्यार उससे नहीं होगा। ये सुन अभिमन्यु मान जाता है। अब यहाँ पर अभिमन्यु अपना पास बताता है कि जब वो सात साल का था तब उसके पेरेंट्स गुजर गए। उसके बाद वो अपने चाचा चाची के पास रहने लगा, पर जब वो बीस साल का हुआ तब वो लोग भी गुजर गए। जिसके बाद वो इस घर में अकेला बच गया। एक नौकरी थी पर वो उसे रास नहीं आ रही थी, इसीलिए एक दिन उसने मरने की कोशिश की, पर उस दिन उसने रानी को देखा और उसी दिन से उसे प्यार हो गया। अब शादी के बाद रानी और अभिमन्यु नॉर्मल रहने लगते हैं। दोनों अपने काम पर जाते हैं और रात में साथ मिलकर ड्रिंक करते हैं और सांप सीढ़ी का गेम खेलते हैं। उधर ऋषि को एक दिन उसकी मकान मालकिन बात करते हुए किस कर लेती है, जो कि रानी देख लेती है। इससे रानी को काफ़ी हर्ट होता है, इसीलिए रात में रानी बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर लेती है। अब नशे में रानी अभिमन्यु के सामने सारा सच बोल देती है। जिसके बाद तीनों एक मेले में मिलते हैं, जहां पर अभिमन्यु उनके सामने उनकी हेल्प करने का प्रस्ताव रखता है। ऋषि को ये बात काफ़ी अजीब लगती है। तभी अभिमन्यु कहता है कि वो रानी से प्यार करता है और उसकी खुशी के लिए कुछ भी कर सकता है। इसके बाद अभिमन्यु ऋषि को अपने क्लिनिक में छुपा देता है, पर इसका पता पूनम को चल जाता है और वो उससे मिलने आती है। अब इससे पहले कि पूनम अपना मुंह खोलती, ऋषि उसे किस कर लेता है और उसे वादा करता है कि वो कुछ दिनों बाद उसे मिलने आएगा। अब पूनम के जाने के बाद वहाँ एक लल्लन नाम का आदमी आता है जो कि अभिमन्यु के लिए काम करता होता है।
इसके बाद अभिमन्यु जब ऋषु को खाना देने आता है तो उसे पूनम और लल्लन के आने की भनक लग जाती है। यहाँ अभिमन्यु ऋषु को बताता है कि कैसे उसने अपने चाचा के परिवार को एक जहरीले सांप से कटवा कर मरवाया। दोनों में हाथापाई होती है और अभिमन्यु ऋषु को लॉक कर चला जाता है। अब वहीं दूसरी तरफ अभिमन्यु रानी को घुमाने के बहाने यमुना नदी के बीचों बीच ले जाता है और वहाँ उसे भी अपना असली रूप दिखाता है और बताता है कि कैसे उसके चाचा ने उसके पिता के साथ धोखा किया और पूरा बिजनेस हड़प लिया, जिसके कारण अभिमन्यु ने अपने चाचा के पूरे परिवार को ख़त्म कर दिया क्योंकि उसे धोखा बर्दाश्त नहीं। इसके बाद अभिमन्यु रानी को एक चीज़ दिखाता है कि उन दोनों के बीच कुछ कॉमन है और वो ये कि वो भी दिनेश पंडित की नॉवेल्स का फ़ैन है। उसके पास दिनेश पंडित की लिखी हर एक किताब है और रानी भी दिनेश पंडित की फ़ैन है। इसके बारे में उसे ऐसे पता चला कि उस दिन जब वो उसकी क्लिनिक आई थी तब उसने रानी के हाथ में दिनेश पंडित की किताब देखी थी। अब इसके बाद अभिमन्यु को अपने नज़दीक आते देख रानी डर जाती है और वहाँ से भागते हुए पुलिस स्टेशन जाती है और हेल्प मांगती है कि उसका पति उसे मार डालेगा, वो लोग उसे बचा ले। अब ये वही सीन है जिसे हमने मूवी की स्टार्टिंग में देखा था, लेकिन मोंटू चाचा पकड़ लेते हैं और कहते हैं कि अगर तुम यहाँ पर हो तो वो तुम्हें कैसे मार सकता है। तब रानी कबूलती है कि ऋषु जिंदा है और अभिमन्यु ऋषु को मार डालेगा, तो आप उसे बचा लीजिए। इसके बाद पुलिस फोर्स ऋषु और अभिमन्यु को ढूंढने में निकल जाती है। उन्हें ढूंढने में एक नया खुलासा होता है। नदी के किनारे एक गाड़ी में दो लोगों की पूरी तरह से जली हुई लाश मिलती है। उस लाश के पास अभिमन्यु का मेडिकल ब्रीफकेस और पूनम की डंडी होती है, जिससे ये समझ में आता है कि ये दोनों लाश अभिमन्यु और पूनम की है। और अब ये केस और भी ज़्यादा पेचीदा हो जाता है। अब इन दोनों के मर्डर के सस्पेक्ट बनते हैं ऋषु और रानी। रानी को गिरफ्तार कर उसे खूब मारा जाता है और ये बात मीडिया को भी बता दी जाती है ताकि रानी को टॉर्चर करने वाली बात ऋषु तक पहुंच जाए और वो जहां कहीं भी हो अपने आप को सरेंडर कर दे। अब ये देख ऋषु एक वीडियो बनाकर पुलिस को भेजता है और कहता है कि वो सरेंडर करने को तैयार है, लेकिन उसकी एक शर्त है कि आज से तीन दिन बाद यमुना नदी के ब्रिज पर सरेंडर करेगा, जहां रानी उसके पास खुद चलकर आनी चाहिए। पुलिस इसके लिए मान जाती है और ब्रिज के पास ऋषु के ना भागने के सारे इंतजाम का प्लान बना लेती है। अब रेलवे ब्रिज पर एक तरफ से आ रही ट्रेन से ऋषु उतरकर सामने आता है तो इधर से रानी को भेजा जाता है। जब दोनों मिलते हैं तो ब्रिज के दूसरी तरफ पूरी पुलिस फोर्स को लगा दिया जाता है ताकि ऋषु भाग ना सके। अब उन पुलिस फोर्स में से एक पुलिस वाला ऋषु और रानी के पास जाने लगता है, जो कि कोई और नहीं बल्कि पुलिस के भेष में अभिमन्यु होता है। अभिमन्यु आगे जाके उन दोनों पर रिवॉल्वर तान देता है। खुद को बचाने के लिए ऋषु उसके हाथ से रिवॉल्वर गिरा देता है, जिसके बाद रिवॉल्वर पकड़ने के लिए उन तीनों में छीना झपटी होने लगती है। पुलिस फोर्स आगे बढ़ती है पर छीना झपटी के चलते तीनों ही पानी में गिर जाते हैं। पुलिस तीनों की बॉडी सर्च के लिए लगा देती है पर किसी की भी बॉडी नहीं मिलती। उन्हें सिर्फ रानी के कपड़े और ऋषु का नकली हाथ मिलता है, जिसे देख सबको लगता है कि वो तीनों मगरमच्छ का शिकार बन गए। पर मोंटू चाचा को ऐसा नहीं लगता। वो काफ़ी दिमाग लगाते हैं और सोचते हैं कि आखिर ऋषु ने सरेंडर करने के लिए रेलवे ब्रिज ही क्यों चुना और फिर उसके बाद ये तीनों यमुना नदी में क्यों कूदे, जहाँ पर ढेर सारी संख्या में मगरमच्छ है। इसीलिए वो चुप नहीं बैठते और अपनी छानबीन करने में लग जाते हैं।
इस दौरान वो अभिमन्यु के घर के आसपास की सारी फुटेज मंगवाते हैं और देखते हैं, जिसके बाद फाइनली उनका शक यकीन में बदल जाता है कि ये उन तीनों की सोची समझी प्लानिंग थी। मोंटू चाचा अपने सीनियर अधिकारी को बताते हैं कि जो जली लाश उन्हें मिली थी उनमें से एक तो पूनम की थी, पर दूसरी लल्लन नाम के एक आदमी की थी और ये लल्लन वही सपेरा है जिसने अभिमन्यु की मदद की थी उसके परिवार को मारने में। इसके बाद फुटेज को दिखाते हुए मोंटू चाचा कहते हैं कि जिस दिन डबल मर्डर हुआ उस दिन रानी और अभिमन्यु शाम को सात बजे घर लौटे, जिसके ठीक पंद्रह मिनट बाद भी रिशु दौड़ता हुआ उनके घर पहुंचा और फिर शायद उन तीनों में कुछ खिचड़ी पकी होगी, क्योंकि उसके बाद रात के दस बजे अबला नारी बनकर रानी बारिश में दौड़ते हुए पुलिस स्टेशन आई। रानी के निकलने के बाद घर से अभिमन्यु और रिशु भी निकल गए। इसका मतलब कि ये सब कुछ प्लानिंग के तहत हुआ। मोंटू की इतनी दलीलें देने के बाद भी सीनियर नहीं मानता और केस को क्लोज कर दिया जाता है। अब कहानी जाती है छह महीने बाद की, जहां हम देखते हैं कि अभिमन्यु ने किसी तरह से रानी को उस नदी से बाहर निकाल लिया होता है और रानी रिशु का नाम लेकर रो रही होती है क्योंकि वो पानी में ही रह गया था। इसके बाद रानी और अभिमन्यु हिमाचल प्रदेश के देवसर में जाकर बस जाते हैं। रानी एक स्कूल में पढ़ाती होती है और अभिमन्यु छोटा सा क्लिनिक चलाता होता है। अब रानी को एक दिन क्लू मिलता है कि रिशु जिंदा है, जिसके बाद फिर से वो लोग अपना एक प्लान शुरू करते हैं, जिसके तहत रानी मोंटू चाचा को दिनेश पंडित की लिखी एक किताब भेजती है, मगरमच्छ का सिकंजा। अभी इस किताब को पढ़ते हुए मोंटू चाचा को उन तीनों का असली प्लान समझ में आता है कि अगर उन्हें पुलिस के सिकंजे से बचना है तो उन्हें मगरमच्छ के सिकंजे में कूदना होगा और इसकी प्लानिंग रिशु और अभिमन्यु हादसे के तीन दिन पहले से स्टार्ट करने लगते हैं, जिसके चलते तीनों को जिस जगह कूदना है वहां से दो किलोमीटर आगे जा जाके मांस का टुकड़ा डालते हैं और मगरमच्छ को वहां से हटा देते हैं और फिर ब्रिज से कूदकर अपनी जान भी बचा लेते हैं। यहाँ पर फ्लैशबैक में दिखाया भी जाता है कि जैसे ही पुलिस पास आती है वो लोग कूद जाते हैं। अब इस किताब के साथ रानी एक नोट भी भेजती है जिसमें वो मंटू चाचा को देवसर के तोता मैना लवर्स पॉइंट पर मिलने के लिए बुलाती है। अब मंटू चाचा जब उस पॉइंट पर जाते हैं तो रानी पहले से ही पहाड़ी की चोटी के किनारे खड़ी होती है और साथ ही उसने अभिमन्यु को भी मिलने के लिए बुलाया होता है। यहाँ रानी पूरी असली कहानी बताती है कि किस तरह अभिमन्यु ने ललन और पूनम को मारा। साथ ही फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि अभिमन्यु ने मगरमच्छ के शिकंजे वाला प्लान बनाया और कहा कि अगर हमें जीना है तो हमें दुनिया के सामने मरना होगा। और फिर उस दिन नदी में अभिमन्यु ने जानबूझकर ऋषु को धक्का देकर मरने के लिए छोड़ दिया। इतना कहने के बाद रानी छलांग लगाकर अपनी जान दे देती है। इसके बाद मोंटू चाचा अभिमन्यु को गिरफ्तार करके ले जाते हैं, साथ ही एक रेस्क्यू टीम लगा देते हैं रानी को सर्च करने के लिए। अब जब मोंटू चाचा अभिमन्यु को ले जा रहे होते हैं तो एक पुलिस वाला मोंटू चाचा को आकर बताता है कि उन्हें रानी की लाश नहीं मिली। ये बात अभिमन्यु भी जान जाता है और हंसने लगता है।
उसकी हंसी देख मोन्टू चाचा समझ जाते हैं कि कोई नई चाल चलकर रिशु और रानी फिर से फरार हो गए हैं। यहाँ हमें एक बात और पता चलती है कि Abhimanyu famous criminal novelist Dinesh Pandit का सगा बेटा है। अब कहानी में हम पीछे जाते हैं ये जानने के लिए कि रिशु आखिर जिंदा कैसे बचा। तो हमें यहाँ फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि अभिमन्यु रिशु को मारने के लिए उसका हाथ निकाल देता है। उन दोनों की झड़प से पास में सोया मगरमच्छ जाग जाता है जो रिशु की तरफ बढ़ने लगता है। अभिमन्यु तो तैर कर भाग जाता है पर रिशु एक हाथ होने की वजह से जल्दी तैर नहीं पाता, इसीलिए वो उसी नकली हाथ को मगरमच्छ के मुंह में डाल देता है और बच निकलता है। इसके बाद वो रानी को ढूंढता है और उसे दिनेश पंडित की एक शायरी के थ्रू संदेशा भिजवाता है, जिसे पर रानी रिशु से मिलने आती है। और तब दोनों एक नई चाल चलते हैं जिसमें वो फिर से मोन्टू चाचा को वापस से लाते हैं, क्योंकि वो अच्छी तरह से जानते थे कि अभिमन्यु जिस पर इतनी सारी मौतों का इल्ज़ाम है उसे पुलिस पकड़ लेगी और वैसे भी रिशु तो पहले से मरा घोषित हो चुका है और अब रानी ने भी सुसाइड कर लिया। इसका मतलब है कि दुनिया की नज़र में अब ये दोनों मर गए हैं, तो इनकी मौत का भी इल्ज़ाम अब अभिमन्यु पर आ जाएगा और इस तरह उनका केस क्लोज हो जाएगा। So at the end Rishu और रानी की प्लानिंग तो अच्छी है, पर शायद उन्हें ये नहीं पता कि अभिमन्यु भी कोई छोटा खिलाड़ी नहीं, और क्योंकि अभिमन्यु का पिता कोई और नहीं दिनेश पंडित है जो फेमस क्रिमिनल नॉवलिस्ट है और उसकी कोई भी किताब ऐसी नहीं जो अभिमन्यु के पास ना हो और पढ़ी ना हो। सो अभी तक रिशु और रानी के दोनों बार के बचने के प्लान दिनेश पंडित के नॉवेल से निकल कर आए हैं, तो आगे चल के उनका कोई भी प्लान ऐसा नहीं होगा जिसके बारे में अभिमन्यु को ना पता हो। और अब तो अभिमन्यु मंटू चाचा के साथ हैं। अब अगर पार्ट थ्री आता है तो ये देखना मज़ेदार होगा कि रिशु और रानी यहाँ से कैसे बचते हैं, क्योंकि अभिमन्यु और मंटू चाचा को तो पता चल गया है कि दोनों जिंदा हैं और अगर फिर से दिनेश पंडित की नॉवल का यूज़ कर बचने की कोशिश करते हैं तो इस बार अभिमन्यु उसको क्रैक कर लेगा। सो मिस्ट्री देखने में मज़ा आएगा। तो दोस्तों कैसी लगी मूवी और मेरा एक्सप्लेनेशन कमेंट कर ज़रूर बताइएगा और ऐसे वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you for watching.